Hello friends, good morning, welcome to my channel stree life style. तो फ्रेंड्स, ये वेडनेसडे का व्लॉग है। मॉर्निंग में अभी मैं खाना बना रही हूँ यहाँ पर हनु के लिए टिफ़िन में पैक करने के लिए, और आज खाने में मैं बना रही हूँ भिंडी की सब्ज़ी और पराठे। तो फ्रेंड्स, आपकी स्टडी कैसी चल रही है? I hope आपकी स्टडी अच्छी ही चल रही होगी, और मैं भी कोशिश कर रही हूँ स्टडी अच्छी चलने की, मगर अभी थोड़ा सर दर्द वगैरह मेरा है तो इस वजह से मैं पढ़ने की कोशिश तो करती हूँ, मगर मैं लेके बैठी रहती हूँ बुक, मगर कुछ लर्न हो नहीं पा रहा है मुझे, मगर फिर भी मैं अभी ट्राई कर रही हूँ। और हमें अगर स्टडी करनी है तो हमें अपनी, अपने ऊपर पूरा विश्वास रखना होगा कि हाँ मैं इस चीज़ को कर सकती हूँ, और हमें अपने गोल डिसाइड करने होंगे और फिर उनको हमें अचीव करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी। हमें सक्सेस होने के लिए मेहनत करने से कभी भी नहीं डरना चाहिए, और हमें हमेशा मतलब बड़े-बड़े सपने देखने चाहिए। जो हम जिस चीज़ को हम पाना चाहते हैं उसको हमें पाने के लिए मतलब उसको फ़ील करना चाहिए कि हाँ वो मेरे पास आने ही वाली है, या फिर मैं उसको ज़रूर पा सकती हूँ। और हमारे सामने जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है हमें उनको देख के और डरना नहीं है, मतलब हमें ख़ुद को कमज़ोर नहीं समझना है, क्योंकि अगर हम ख़ुद को कमज़ोर समझ लेते हैं तो फिर हम कुछ नहीं पाते हैं, और ना ही हमारी स्टडी हो पाती है और ना ही हमसे कोई और काम हो पाता है। जब भी हम दुखी होते हैं तो हमको लगता है कि मतलब हमारे हिसाब से कुछ नहीं हो रहा, तो फिर हम उसको सोचते रहते हैं और अपने मन ही मन में बहुत दुखी होते रहते हैं। हम सोचते हैं कि हमारे हिसाब से तो कुछ हो ही नहीं रहा है, ज़िंदगी में सब कुछ उल्टा ही हो रहा है जो हम सोच रहे हैं। तो ऐसा है कि ज़िंदगी हमारे हिसाब से चले ये कोई ज़रूरी नहीं है। हमको इतनी मेहनत करनी पड़ेगी कि हमें ज़िंदगी को अपने हिसाब से चलाने के लिए ख़ुद को इस लायक बनाना पड़ेगा, तब जाके हमारे हिसाब से कुछ चीज़ें चल पाएगी। तो हम यही सोचने में अपने दिमाग पे फोकस करते हैं, पर हम हमेशा इसी प्रॉब्लम को देखते रहते हैं कि हमारे हिसाब से कुछ क्यों नहीं हो रहा है और हम जो चाहते हैं वो हमें क्यों नहीं मिल रहा है, पर हम सॉल्यूशन पे कभी भी फोकस नहीं करते हैं। पर हमें सॉल्यूशन पे फोकस करना चाहिए कि इसे पाने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं लाइफ में। और अगर अगर हमें ये पता चल जाए कि हम किस कारण से मतलब पीछे रह रहे हैं और हमारी कमियाँ क्या क्या हैं तो हम उन सब कमियों को दूर करके और अपनी सक्सेस को पा सकते हैं। मगर यही है कि हम अपने खुद के ऊपर तो फोकस करते नहीं हैं, बाकी और सब चीज़ों पे हम फोकस कर लेते हैं और सबकी कमियाँ ढूंढ लेते हैं, बस खुद की ही नहीं ढूंढ पाते हैं और वही हमें सबसे ज़्यादा करनी है। हमें अपने अंदर की ताकत को पूरे तरीके से समेटना है और उसे एक जगह पर फोकस करना है और फोकस करके अपने गोल को अचीव करने में अपनी सारी एनर्जी लगा देनी है। रास्ते में एक नहीं, बहुत सारी मुश्किलें आएँगी, लेकिन चाहे जो भी हो जाए, किसी भी हालात में हमें रुकना नहीं है, बस चलते रहना है। क्योंकि आज नहीं तो कल हमें मंजिल मिल ही जाएगी अगर हम सही रास्ता चूज़ करेंगे चलने के लिए। और अगर हम बार बार अपने रास्ते से डिस्ट्रैक्ट होते रहेंगे और बार बार अलग अलग चीज़ें चूज़ करते रहेंगे और एक गोल फिक्स नहीं कर पाएँगे तो फिर हम कभी भी उस जगह पे नहीं पहुँच पाएँगे। और शायद मुझे भी यही लग रहा है कि मैंने भी यही गलती करी है अभी तक कि मैं एक चीज़ पे स्टक नहीं हो पा रही हूँ और मैं मतलब सब सब्जेक्ट को लेके और कन्फ्यूज़न मेरे अंदर बहुत ज़्यादा हो रहा है कि मैं ये भी पढ़ लूँ, वो भी पढ़ लूँ। इस कारण से फिर मैं एक सब्जेक्ट को भी अच्छे से नहीं पढ़ पा रही हूँ और ये आप सबके साथ भी होता होगा। तो अब मैं भी एक सब्जेक्ट पे फोकस करूँगी और उसको अच्छे से कंप्लीट करने की कोशिश करूँगी, बाकी सबके बारे में नहीं सोचूँगी, क्योंकि अगर ऐसा करते रहे तो हम पूरा सिलेबस कभी कर ही नहीं पाएँगे। तो इसीलिए हमें अपने रास्ते को सही रखना है ताकि हम उस रास्ते पे चल के और अपनी मंजिल तक पहुँच सकें। और हम ऐसे भटकते रहेंगे बार बार कि इस चीज़ से पढ़ लूँ, इस जगह से पढ़ लूँ, तो फिर कुछ हो ही नहीं पाएगा हमारा कभी। इस वजह से हम जो करना चाहते हैं उसको हमें अच्छे से फोकस करने की ज़रूरत है कि हम आखिर करना क्या चाहते हैं। एक बार इसीलिए एक दिन लेके, एक दो दिन जितना भी टाइम लगे उसको लेके और हमें सोचना है कि हाँ आखिरकार मैं चाहती क्या हूँ, मुझे करना क्या है लाइफ में। अगर हमें कुछ बड़ा करना है तो अपनी राह खुद चुननी पड़ेगी, क्योंकि अगर हम भी भीड़ के साथ चलते रहेंगे और हमें कुछ पता ही नहीं होगा कि हम क्या कर रहे हैं तो हम कभी भी कुछ कर नहीं पाएँगे। इसीलिए हमें हमारे हर एक कदम को बहुत ही ध्यान से रखना पड़ेगा और हमें पता होना चाहिए कि हम करना क्या चाहते हैं। तो हमें खुद को मतलब बदलना पड़ेगा पूरे तरीके से कि हम अपनी लाइफ में पाना क्या चाहते हैं। हमें सिर्फ अपना फोकस उसी पे रखना पड़ेगा, अपना ध्यान सिर्फ हमें अपने गोल पे ही रखना पड़ेगा, क्योंकि हमारा लक्ष्य हमको बेहतर बनाने के लिए है। हम चाहते हैं कि हम अपने गोल को हासिल करें और उस लाइफ को जल्दी से जल्दी जिएँ, तो हमें अभी मेहनत बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत है। और ये जो आज हम मेहनत कर रहे हैं और संघर्ष कर रहे हैं, यही संघर्ष है एक दिन हमें अपने सक्सेस के पास लेके जाएगा। और एक दिन जब हम सक्सेस होंगे तो हमें इतना अच्छा फील होगा कि वो चीज़ तो बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे आपको कि उस टाइम पे हमारी फीलिंग्स क्या होगी, हमें कितना अच्छा फील होगा। और उसी एक फीलिंग्स को ध्यान में रखते हुए और उसको फील करते हुए ही हमें पढ़ना है कि हाँ, जिस दिन मेरा रिज़ल्ट आएगा और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा उस दिन मुझे कितनी खुशी मिलेगी। और उस खुशी को अपने अंदर से हमें अभी से फील करना पड़ेगा, तब जाके ही हम खुद को स्टडी करने के लिए मजबूर कर पाएंगे, वरना तो हम अपने कामों में और अपने फैमिली में जो प्रॉब्लम्स हैं उन्हीं में उलझ के रह जाएंगे और दूसरों के ताने सुन सुन के ही बस अब फिर हमारी पूरी लाइफ गुजरने वाली है। क्योंकि अब हमने एक बार स्टडी तो स्टार्ट कर ही दी है और अगर हमारी जॉब नहीं लगती है तो फिर लोग तो हमें ताने मारेंगे ही सही। तो इससे अच्छा है कि हम अभी जाग जाएं और अभी से अपनी स्टडी अच्छे से करने में अपना टाइम। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें।